अबर रिवा से है जहां फोर्ड रोड असोग पेड़ के समीब मुखिमात पर लगभग 200 साल प्राचेंज शू मंदिर बना हुआ है जिसमें मंदिर के पुजारी वा भक्तगण जान जोखी में डाल कर दर्सन कर रहे है आपको बता दे कि मंदिर की छट पूरी तरह से खराब हो चुकी है छट पर लगी पढ़िया जूलने लगी है दिवार पर दरारे भी है मंदिर के अंदर जाने के बाद छट की और देखने से भी डर लगता है मंदिर की छट की जो हालत है उसे कभी भी बड़ा हाथसा हो शकता है क्योंकि मंदिर अब गिरने की कगार पर है और इस शमय शावन का शुबह उसर चल रहा है मंदिर में ज़्यादा भी डो रही है लेकिन इस मंदिर की और प्रशासन ने अभी तक कोई ध्यान नहीं दिया हरांकि इस मंदिर के बारे में रीवा कलेक्टर को जानकारी भी है लेकिन अभी तक प्रशासन ने ध्यान नहीं दिया और इस शमय बर्शात का मौसम भी चल रहा है आप को बतादे कि मंदिर की छट खराब हो जाने से बर्शात का पानी अंदर भर जाता है ऐसे में पूजा पाड़ भी कई वार यहां मुश्किल हो जाती है बारिसाते ही मंदिर की छट से गिरने का खत्रा बढ़ा गया है आप देखे प्राचिन शुक मंदिर की क्या हालत है और फिर सुनिये मंदिर के पुजारी वा इस्थानियों लोगों ने मीडिया से क्या बताया है प्राचाशन के दोरा को देख रेखी नहीं किया जा रहा कई बारा वेदर दिया गया सब कुछ किया गया है लेकिन कोई सुनवाई नहीं ने मिला要लों अज़या बारा शयुकिन दोरा भंट्यों ने keyboards यह भुकिन अब्स्थान करता है इसे कनिकने नेुजात सर्दूर्स का सब्सरान अब्स्आय फर्ण मेडियने विल्व देखी शूला ने ऑन्नाम जिशाते वरोगों आपario कि मैं यहां फोड़ोर्ग निवासी हूं सिव मंदिर के बगल में रहता हूं घर है मारा दुकान भी है और यह मंदिर में बड़ा जंजर है कब कितने समय कोई हास्था हो जाए पंडी जी भी आते हैं पूजा पार्कर ने उनको बड़े रिक्स रहता है माई लाएं भी आती बड़ी डर डर के दूर रोट से दर्शन करती है आप पूरी चार तरफी दिवाले मलब जंजर हो चुकी कब कितनी समय गिर जाएंगे बहुत जंजर है मंदिर और प्रशासन इस मंदिर शिव मंदिर फोर्ट रोट परकाश मैं सुरेश शोनी हूं फोर्ट रोट का निवाशी और यह लल्ला बहादुर के नाम से प्राचेन शिव मंदिर है यहां की इस्तिती बहुत ही जरजर है आए दिन कोई कोई अप्री घटना हो सकती है भक्त लोग दर्सन करने आते हैं कई भार करयाले में अवेधन दिया गया लेकिन किसी भी तरह की कोई कारवाई नहीं हुई बल्ली के शाहरे पर ये मंदिर टिका हुआ है ुँपिलिक कहां पर रहे हैं फोर्ट रोड फोर्ट रोड शुमंदिर यह लल्ला बहादूर के नाम से मंदिर है और यह बहुत प्राचीन मंदिर है कि इसके बाद माता जी हुई माता जी ने अपने काल में कई बारा वेजन दिया मंदिर बनबाने की जब धन्नी तूटने लगी तभी से इसके बाद वो भी रिटायर हो गई यह मैं यह यहां पर अस्तुआ हमारे सामने दो तीन धन्निया चूटके गिर गई च्छत की हालत आपने देखी लिया है कि क्या है पटिया समी यहां मंद्य अप्रावन माश्चर रहा है भीडाती है और इसकी कोई भी अपनी घट नहों सकती है और मैंने 2022 में आवेजन किया था कि मंदिर जिरोग्धार के लिए तो आज तक उसमें कोई कारवाई नहीं हुई पल्ली के सहारे खड़ा है किसी वक्ति अपनी घट नहों स किसी का जीखती है कोई भी इसमें च्पके मर सकता एक है जब यूउजम पर शाभ समें कोई नहीं हुइँ हुई हए तो तो होची अभी तो कोई कारवाई नहीं हुई हम होई नहीं है हाँ हमारा नाम आमरा अपन्डित पुर्स ओतम शुग लाठ रिधा नेशनल होस्पिटल समान तिराहा रीवा में अग कैंसर का सफल उप्चार और आपरेशन की सुविधा उपलब्थ है। उप्चार किया जाता है। कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अब रीवा के नेशनल होस्पिटल के संचालर डॉक्टर अखिलेश पटेल के द्वारा उपलब्थ करवाई जा रही हैं सभी सुविधाय आइसमान से संबंदित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 9691288560 या फिर संपर्क करें 7566831551 पर हमारा पता है नेशनल होस्पिटल समानतिराहा रीवा संपर्क करें 07662 359974 या फिर संपर्क करें 860288599 पर